दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल यूट्यूब वालों की स्टड़ी में तो दोस्तो देखिए मैं आप लोग लिए लाया हूँ एमकॉम प्रिवियस येर बुंदेर खणि उनिविश्टी जहांसी संबंदित दूसरा कोश्चन जो आपके आने वाले पेपरों में आपके लिए मद्यदार सबित हो सकता है तो दोस्तो आप लोग त्यारी कर रहे होंगे आप कॉम प्रिवियस येर की तो उसमें जो कॉर्पोरेट एंड टेक्स प्लाणिंग का पेपर है उसके कुछ कोश्चन से जो मैं आप लोग लिए लाया हूं उसी में से मैं एक कोश्चन में अपना पहले भी आप लोग के सामने अप्लोड कर चुका हूं ये दूसरा कुश्चन है उसी का यानि की कॉर्पोरेट एंड टेक्स प्लानिक का तो दोस्तों जो लोग गुंदेलखन यूवेश्टी जहांसी से संबंदित में कॉम प्रिवेस एर के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही मददगार साबित होने वाला है चलिए दोस्तों मैं आप लोग को कोश्चन पढ़के सुनाता हूं और उसका आंसर हुद भी पढ़के बताता हूं है तो कि चलिए दोस्तों सुरू करते हैं प्रेशना के सामसे लिखा हुआ है ओड़ लिखे कीजिए तो आप लोग सामय लिखा हुआ कटाऊतीय हुई है अम पे धारा एकटी सी धारा एक yapmış है धारा एक टीडी धहिंधी दी धारा एक ddG और घारा असलिटी उक क्या ऍको यह हुआ जो आपकर सामय Landes एक इनकी कर आरे पर रहे हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है उत्तर में देर आया है जीवन वीमा प्रीमियम प्राविडेंट फंड में अंसिदान और आ इस्थगेत वार्षे की कुछ अंसों रिल पत्रों एवं अन्य बचते विन योगों आधी के संबंद में कटाउती तो दोस्तों चलिए आगे पढ़ ल कटाउती के ओनसे फिस्ता दोस्तों या बैक कर सब्सक्राविडियम हुआ हागे था ककते हैं तो यह उहता होती है दो आलनों खोल्सक्राश करते हैं दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पॉस करके या बैक करके रिवर्स करके दो तीन बार मेरी वाइस को सुन सकते हैं जिससे कि आप लोगो को कुश्चन का अंसर अच्छे से जाद हो जाए तो चलिए दूसरा पॉइंट में पढ़ लेता हूं कि यह कड़ोती कुछ विशिष्ट बनियों को भुक्तानों जमाओं एवं अंसदानों के लिए प्रिदान की जाती है उक पर लेते हैं कड़ोती योग भुक्तान क्वालिफाइंग पेमेंट्स तो धारा एक्टी सी के अंतरगत निम लिखित विनियों को भुक्तानों जमाओं एवं अंसदानों को कड़ोती योग माना गया है तो किनको किनको माना गया है धारा एक्टी सी के अंतरगत तो विनियो एक हेडिंग में आधिया हुए व्यक्ति एवं हिंदू आभिवाजित परिवार दोनों के लिए स्विक्रत कटवती योग भुक्तान हेडिंग के रूप में पहला देर आए कि व्यक्ति एवं हिंदू आविवाजित परिवार दोनों के लिए स्विकरत कड़ोती योग भुक्तान तो पहला पॉइंट लिखा हुए किसी व्यक्ति के मामले में पॉलिसी स्वैम के लिए अपनी पत्नी या अपने पती अथवा अपने बच्चों के लिए एवं आविवाजित परिवार की दसा में पॉलिसी परिवार के सदस्य के लिए ली गई होनी चाहिए पहला नमबर जीवन वीमा पॉलसी जो एक अपरेल 2012 से पूर्व ली गई हो के संबंद में प्रीमियम के भुक्तान की मानने रासी वास्तिक पूंजी रासी की 20% से अधिक नहीं होगी और दूसरा जो पॉलसी जो जीवन वीमा पॉलसी एक अपरेल 2012 को या इसके पच्चात ली गई है यानि कि इसके बाद ली गई है तो जीवन वीमा पॉलसी के संबंद में भुक्तान की मानने रासी वास्तिक पूंजी रासी की 10% से अधिक नहीं होगी एवं तीसरा पॉलसी जो 31 मार्च 2013 के पच्चात ली गई है यानि कि 31 मार्च 2013 के बाद ली गई है के संबंद में प्रिम्यम के बुक्तान की मानने रासी वास्तिक पूंजी रासी के 15% से अधिक नहीं होगी बसरते पॉलिसी निम लिखित किसी व्यक्ति के जीवन पर ली गई है जैसे कि मतलब कि निसकती व्यक्ति या गंभीर निसकती व्यक्ति तो मतलब जो कुछ कर नहीं सकता वह ऐसा व्यक्ति जो गंभीर रूप से हो या निसक्त है मतलब कि या तो बहुत ज्यादा तरीके से रिसक्त है तो ऐसा व्यक्ति और दूसरा नमबर धारा 80-D-D-B में वर्लेत निरधारत रोग या व्यादी से पीडितवक्ति, तो जो धारा 80-D-D-D-B में जो बढलित है, जो रोग मतलब रोग के विसे में जो दिया होगा वहाँ पर जैसे पीडितवक्ति उनके लिए, तो आगे चलिए पढ़ लेते हैं दोस्तों यदि प्रेशने में यह सूचना नहीं दी हुई है कि जीवन भीमा पॉलिसी किस तिथी में ली गई है तो यह मानेंगे कि उक्त पॉलिसी एक अपरेल 2012 से पूर भी ली गई है तो आगे पढ़ लेते हैं कि यहां पर जो कह रहा है क यहां देर आए हैं कि जीवन भीमा पॉलिसी की संब्ध में यह सर्थ है कि प्रेमियम का बुक्तान कम से कम दो वर्स तथा तक अबस्त किया जाए मोख बखां दो वर्स कम से कम में किया जाए अंनिथा स्विक्रत कटवती रद्द कर दी जाएगी तो आप चलिए आगे पढ सुनिए फिर उसको समझिए फिर भी नहीं तो फिर तिवारा से रिवर्स कीजिए और इस तरीके से आप इसको माइंड में कैप्चर करते रही है तो चलिए आगे मैं आप लोगों और पढ़के बता देता हूं तो चलिए दूसरा पॉइंट यहां पर देखें लिखा हुआ है मैं इसको दोड़ा जून करके पर नहीं कुश्च करता हूं दूसरा पॉइंट स्वैम जीवन साथी यहां बच्चों के नाम से भारती यूनिट ट्रस्ट की यू एल आई पी यू एल आई पी उनैस सो एकटर अंसदान की रासी यदि करदाता यू एल आई पी के अंतरगत दिये जाने वाले अंसदान की अंसदान को पांच वर्स बंद कर देता है तो स्वीकरत कटाउती रद्द कर दी जाएगी तो इसमें जो एक्सेप्सेंस हैं दोस्तों आदे उनको भी याद करना बहुत जरूरी है जो इन सब चीजों में एक इंकम टैक्स में भी देखिया आप लोगों पढ़ा होगा तो जो लोग एम-काउम के चाथ्र हैं तो उन लोग ने भी कौंब किया होगा तो इनकम टैक्स में भी आप लोग यह देके एक्सेप्सेंस बाना की नहीं लिख सकते हैं गड़ा सकते हैं कि इसमें जो नियम हैं यह प्रण पर चाहिए यह तो इसमें थोड़ा थोड़ा मेहनत है लेकिन आप लोग करेंगे तो यह बहुत अच्छा सब्जेक्ट भी है एक विकार से देखा जाए तो इसको पढ़ने में बहुत मज़बी आता है चलिए आकर पढ़ते हैं तीन नमबर का देख लेते हैं धारा दस टेजडी में वर्लित भारती जीवन बीमा निगम के पारसपरिक कार पारसपरिक कोस यानि कि मिच्वल फंड के यूनिट लिंक्ड इंस्योरंस प्लान में अपने अथवा अपने जीवन साथी अथवा अपने बच्चे के नाम से अंसदान की रासी यानि कि उस बोल लाइव स्वायम का विक्ति है और उसका जो संब्थ है सिर्फ अपने पत्नी या अपने बच्चों के साथ होना चाहिए तो उसके लिए अंसिदान की रासी के नाम से अंसिदान की रासी तो चौथर नमबर दे रहा है कि लिखा हुआ है केंदरी सरकार द्वारा अधिसूचित जीवन भीमा निगम या किसी अन भीमा करता की किसी वार्षे की योजना में एक प्लान फर्ष्ट प्लान सेकेंड एवं थर्ड प्लान जो भारती जीवन भीमा निगम की जोजनाएं अधिसूचित की गई है तो पांचमा प्वाइंट देखिए क्या लिखा हुआ है कि धारा टेंड ट्वंटी थ्री डी में वर्णित कि दास बोस्तों आप लोग दारा जो आप लिख रहाए निख या पर लिखा हुए दारा 10 और कोश्टक के आंदर टेस III लिखा वगवा लिखा हुए और इसको थी और जो तो प्व्यकम कॉश्ट के लिखा हुए और छटमा नमबर है केंदरी सरकार द्वारा अधिसूचित स्कीम के अनुसार किसी अनुसूचित बैंक में पांच वर्स या अधिक की नियत अवधिक के लिए जमा की गई रासी और नमबर साथ केंदरी सरकार द्वारा अधी सूचित प्रती भूतियों एवं जमा योजनाओं में विन्योग की गई रासी आठवा नमबर रियाईसी मकान खरीदने अथवा बनवाने के संबंद में लिये गई रिनका गत वरस में वापसी भुकतान इस मकान की आए मकान संपत्ती से आएक के सीर्षक में कर योग होनी चाहिए नमबर नौ राश्ट्री आवाज बैंक के ग्रै अलिन खाते में जमा की गई रासी अथवा इस बैंक द्वारा इस्थापित पेंसन फंड में अंसदान नमबर दस्वा टाक खाने के पांच वरसी सावधी जमा खाते में जमा की गई रासी नमबर ग्यारा राश्ट्री करसी वा ग्रामले विकास बैंक द्वारा जारी किये गए अधिसूचित ब्रांड में अंसदान नमबर बारा नमबर बारा चलिए इसको थोड़ा जून कर लेता हूं मैं नमबर बारा में दिया हुआ है आधार भूत आधार भूत सुविधा प्रिदान करने वाली तथा अथवा बिजली के उत्पादन तथा अथवा वित्रण में लगी हुई अथवा दूर भासी सिवाएं प्यदान करने में लगी हुई चाहे बेसिक हो या अथवा सैलूलर अथवा अधोगिक पार्क पर विशेज आर्थिक छेत्र सेज के यानि कि इसका फुल फॉर्म आप सौटकर्ड में दिया हुआ है तो विशेज आर्थिक छेत्र के विकास आधी कार में लगी हुई सार्व जने कंपनी द्वारा निर्गमित समता अंसों अथवा रिल पत्रों में किया गया विनियोग जह निर्गमन सार्व जनिक और अब बी आगे नंबर अभी तक हम लोग एंगलिस एक पर रहे थे हिंदी मेंट इसमें ईर्ट एप ब्रहरा थे आप पॉइंट बी में आगए कि केवल व्यक्ति और इंडिवीज्र करदाता है तो स्विकरत बचते भुकतान विनियोग चलिए इस हेडिंग को भी आगे प्ड़ लेते हैं dot by point written इसमें एक नंबर दीया हुए जैसे कि तो स्वीक्रत बच्ट सब्सक्राइब और व्म्रेथ जीवन पर था और स्थगत वार्शकी कि वासिकी को चालू रखने के लिए भुक्तान की गई रासी यदि करदाता सरकारी कर्मचारी है तो वेतन के एक बटा पांच याने कि बीस परशंट भाग तक काटी गई रासी तो चलिए दोस्तों आगे पढ़ लेते हैं तूसरा पेंज में निकाल लेता हूं पहला पॉइं व्यद्द्धानिक भविसनिदी है मेर करमेचारी द्वारा किये अंसेदान की रासी हगाएं प्रमालो स्क्रैणि मेर करमेचारी द्वारा किये अंसिदान की रासी 24 स् проблемы जीवन साथी अत्वा बच्चों के नाम से सार्वजनिक भविस्य निदी और प्विडेट फंड प्विडेंट में अंसिदान की राशी अधिक्तम डिल्व लाग तक 1,151,000 तक आदी 1,151,000 से अधिक रासी जम्या कि जाती है तो 1,50,000 से अधिक जम्या कि रासी पर व्याज नहीं मिलेगा तो अब नंबर पांकमा दिया हुए है कि राश्ट्री बचतð प्रमाल पत्र के और वौता है एवं नवम नर्गम यानि कि आठ्वा और नॉमा के निरगमन में विनियोजद की गई राशी के एवं और जित ग्याज के आषठ्वम नरावत नर्गमण में विनियोजिद संपूर्ण raf पूर्व में खरीदे गए थे उन पर अरजित ब्याज की कटाउती योग होगा अब पॉइंट भी लिखा हुआ है दोस्तों अब इसको भी पढ़ लेते हैं आप लोग ये विर्मा अब बोको च्छा क्वश्चा के जितना अच्छा काफी को आप सजाएंगे लिखेंगे बिल्कुल और सूप सुंतरा तो उतने ही अच्छे आपको मार्क्ष मिलने वादे दोस्तों ज़्यादा लिखेने के वज़ा है कम लिखिए लेकिन प्रिजेंटेशन को ध्यान दीजिए और साफ सुतरा लिखिए और बेतरी कापी को इतना अच्छा सजाईए कि कमा की एक्जामिनर कापी को जब चेक करें और देख के ही इसको इतना खुस हो जाए कि आपको बहुत अच चीश्ता बीमाजीम के संबंद में कटॉती तो देख सकते हैं आप यहां सब्सके यहीं कर दाता हुए तो आप समझतों के वह एक व्यक्ति को और हिंदू आभिवाज HEY प्राप्त है तो आप समझ गया हो गया को और बहुत हैं परफ़ते पसरते कर दाता गिंदू गत वर्स में अपनी करयोग आय में से स्वास्त बीमा Тेयम प्लिसी पर प्रीमियम का भुकतान, Escape स्वास्त बीमाasten. किसी योजना के अंतरगत रोकल के अतरेक्त अन्न किसी प्रिकार से भुकतान करता है। यदि किसी व्यक्ति करदाता ने अपने जीवन साती अथवा माता पिता आसृत हैं या नहीं इस बात पर कोई ध्यान नहीं देते तथा आस्रित बच्चों के स्वास्त का भीमा करवाया है या हिंदू आविवाजित परिवार ने परिवार के किसी भी सदस्त का स्वास्त भीमा करवाया हो तो उसके लिए चुकाई गई भीमा प्रीमियम की रासी के संबंद में सुक्रत की जाने वाली कटाउती से संबंदित प्रावधान निम लिखेता है प्रावधान है उसके लिए हम लोग आगे पढ़ लेते हैं तो पॉइंट बाइप दिए हुए हैं चलिए दोस्तों पढ़ना सुरू कर देते हैं तो आदिया हुआ यानि की पॉइंट दिया हुआ है इसको एसे हम समझते हैं एक व्यक्ति की दसा में अभी तो हम लोग सिर्फ एक व्यक्ति की दसा में पढ़ रहा हैं चलिए पढ़ लेते हैं पॉइंट नंबर एक स्वयम के अपने जीवन साथी के एवं आश्र बच्चों के संबंद में स्वास्त भीमा प्रीमियम की चुकाई गई वास्त्विक रकम अथवा रुपए 15,000 वरिष्ट नागरेग की दसा में 20,000 जो भी दोनों में से कम हो पहली सर्थ और दूसरा नंबर माता पिता की संबंद में स्वास्त भीमा प्रीमियम की चुकाई गई वास्तविक रकम अथवा रुपए 15,000 जो भी दोनों में से कम हो की अतरिक्त कटाउती स्विक्रत होती है परन्तु वरिष्ठ नागरेत महातापिता की दसा में चुकाई गई वास्त्विक रकम अथवा रुपए 20,000 जो भी दोनों में से कम हो की अतरिक्त कटाउती स्विक्रत होगी तो दोस्तों यह जो भी नियम दिये हुए हैं यह से 2017-2019 पर लागू होते हैं तो यह जो मेरी किताब है मैं बुक की दोरह पढ़ रहा हूं कभी कभी किताबों में तो गलतियां भी हो जाती है छपने में तो आप लोग को कहीं कोई गलती समय में आए तो आप से यह मत समझेगे किताबों में गलती हो सकती है छपने में कभी वैसे कि को कि यह लेकिन जो पैटन है इसमें दिया हुआ है जो भी नियम दिये हुए है सब नए और लेटिस्ट है यानि कि सन 2018-2019 में लागू उदने वाले हैं तो चलिए आगे और पढ़ लेते हैं हम लोग कि देखिए पॉइंट सी दिया हुआ है अभी हम लोग पॉइंट बी को ऊपर चिकिस्टा बीम में के संबंदे में कटवती पढ़ क्या हैं अब सी की सी में आ जाते हैं हम लोग तो विकलांग आश्रित व्यक्तियों के बहरन पोर्सण एवं चिकिस्टा पर हुए व्यक्ति द्वारत के निवासी व्यक्ति अथवा हिंदू आविवाजित परिवार अपने पर आश्रित विकलांग व्यक्ति की चिकिस्टा प्रसिच्छन अथवा पुनरवास पर कोई खर्चा करता है या खर्चा करता या व्यक्तिया गया है अथवा इसी उद्देश से हेतू भारती जीवन पीमा निगम अन्य पीमा करता या यूनिट ट्रेस्ट आप इंडिया के द्वारा बनाई गई ऐसी योजना चलिए मैं इसको आगे कर लेता हूं दोस्तों आप इसको पॉस करके सब्सक्राइब कर देता हूं यूजना में धन जमक गया गया है तो इस संबंद में पच्चास हजार तथा गरीब रूप कंभीर रूप से निसक्तिता से ग्रस्त आश्रित असमर्त और विकलांगता असी परसंट जादेख है अगर तो उनके लिए एक लाग की कटावती प् तरगत कटावती प्राप्त करने के लिए यह आवस्यक है कि करदाता को आयकर विवरणी के साथ चिक्सा अधिकारी द्वारा प्यदत इस आसे का प्रिमारपत्र सनलगन करना होगा यदि विकलांग आश्रित की मित्यू करदाता की मित्यू के पूर्व हो जाए तो वापसी क रूप में प्राप्तरासी का कर योग मानी जाए जी नंबर डी पढ़ लेते हैं यह जो दिया हुआ है कि कुछ को सो यानि निधियों और पुन्यार्त संस्थाओं आधी को दिये गए दान के संबंदे में कटावती तो इसके कटावती जो होती है धारा आट टी जी आप दे में काम कि इंद्रा। कि मन्दर झाफ के होते हैं जहां की और पर दंद्र संबंद ए मकटावती तो यह जायानि में धारा इट्छी का अट्या में आधी कटावती सभी करदाव को दी जाती है है देखिए इसमें लिखा हुआ साफ साफ डिडेक्शन इन रिस्पेक्ट ऑफ डोनेशन टू सर्टेन फंड्स चैलिटेवल इंस्टिट्यूशन एटीसी तो चलिए आव इसकी हम लोग सर्ते और डेफिनेशन जो भी यह पढ़ लेते हैं आगे धारा असी जी यानि एटी जी की कटावती स्विक्रत होने के लिए आवस्यक सर्ते सर्ते दियो हैं चलिए पढ़ लेते हैं एक पहला नंबर दान मुद्रा के रूप में दिये गया हैं यदि दान वस्तु के रूप में दिया गया है तो उस दान के संबंद में कटावती स्विक्रत नहीं होगी पहला पॉ स्विक्रत मानी जाएगी यदि एक अप्रेयल 2012 को या इसके पच्चाथ यानि कि इसके बाद रुपए 10,000 से अधिक का दान दिया जाता है तो ऐसा दान रोकड यानि की कैस में ना दे कर किसी अन्य प्रिकार यानि की चैक हो गया ड्राप्ट हो गया डेविट कार्ड आधी द् स्विक्रत नहीं होगी अगर एक अप्रेयल 2012 को इसके बाद यानि की 10,000 से अधिक कदान दिया जाता है तो चैक या ड्राप या डेविट कार्ड आधी द्वारा दिया जाना चाहिए नहीं तो तो भी कटाउती स्विक्रत नहीं होगी आप लोग समझ गया होंगो दोस्तों क से जाता है कि कि इसमी क्या बोल रहा है और बहुत ही मतलब आगर आप लोग एक बर मैं समझ में नहीं आरहा तो आप इसको कीजिए पास कीजिए असानी से पढ़िए दो बार तीन बार चार बार जितनी बार आपको रिवर्स करके आपस कई बार सुन सकते हैं समझ सकते तो यह आप लोग नहीं बहुत असान और अच्छा सावित हो सकता है दोस्तों मेरी कोशिश तो यह चलिए आगे पढ़ लेते हैं दान किसी विसेश जाती औथवा धर्म के नहीं माने जाते हैं और दान केवल तीसरा पॉइंट है दान केवल धारा असी जी में वर्नित कोसो या संस्थाओं को ही दिया गया हो तो आगे पड़ते हैं धारा नंबर पॉइंट चार है दोस्तों यदि करदाता ने कोई पुन्यारत कार स्वैम किया है तो इस पर कट्वथि नहीं मिलेगे अता कट्वथि के लिए ऑस्यप है कि दान संस्था यह कोस को दिया जाए है कोई करते हैं किवह काम और दश्चला भाले तो ऊसपूं पहा पैसे देंगे तो इसपर अपको कट्वथि मिलेगी छूट मिलेगी तो ऐसा होता है तो चलिए इसा बोल रहा है कि तो उसके हिसाब से अब आगे पढ़ लेते हैं कि नंबर पांचवा पढ़ लेते हैं आगे यदी करदाता को उक्त दोनों के संदर्मे में आयकर अधिनियम की अन्न किसी धारा में कटावती मिली है तो इस धारा की कटावती पिदान नहीं की जाएगी करदाता को दान की गई दान की कटावती प्राप्त करने के लिए प्राप्ती की रसीद जमा करानी होगी तो आप लोग दोस्तों पढ़ लिया होगा समझ गऊंगे इसमें चार पॉइंट दिये हुए है धारा असी जी के अंतरगत चार पॉइंट दी गए और अभी नीचे भी सब्सक्राइब फ़र्फाइब ऑप्रकार में और देखेंगे जिन की योग गराशी जिन की तुम कालिफाइंग की कोई सीमा नहीं है और दूसरा नममर ऐसे दान जिन कि योग गराशी की एक सीमा है यानि कि दो प्रकार ने बता दिये कि जिसकी सीमा है और जिसकी सीमा नहीं है तो पहला नंबर है कि बिना सीमा वाले दान विदाउट लिमिट डोनेशन तो चलिए यह दान भी दो प्रकार के होते हैं तो यह दान इसके अंदर भी दो प्रकार है तो बिना समद्द में 100 परशंद कटाउती और दूसरा पॉइंट है कि ऐसे दान जिनके संबंद में 50परशंट करता हूचते क्या आ पैका हेडिंग से ही अpl。 उल्ले संबंद में चलते हैं this living अभी तो बिना सीमा वाले दान थे अब सीमा वाले के अंदर आ गई डूनेशन विद लिमिट ऐसे दानों के संबंद में कटवतिक के लिए क्वालिफाइंग अमाउंट यानि की योग गिरासी योग गिरासी की एक अधिक्तम सीमा निर्धारित की गई है एवं दान की वास्त बहुत को थोड़ा पलटा लेता हूँ जिनकी रक म हों उससव पर परशंट यांपचास परशंट जो भी चार दर लागू हो कि दर से स्विक्रत की जाती है तो यानि कि वो लाया है कि 100% या 50% जो भी चार दर लागू हो कि दर से स्विक्रत की जाती है चलिए आगे पढ़ लेती है जो गिरासी का आस है दोस्तों आप लोग देख भी सकते हैं मैं आप लोग लिए इसलिए से लाया हूं कि ताकि आप लो पर तरिखे से कर दोसे सरह नहीं पढ़ना जाते हैं सिर्फ वाइसाए की सुनना जाए। खरक्ति तो आपको इस तरह कि लाया हो मेरे का आपको याद कर सकेए। इतना सरहल हो सकेए कैसे भी करकर याप लोग का एकजाम अच्छा जाए। तो बस चलिए को लाए होती है उन में से जो निम लिखता यहां दी हुई है उन रासी घटाने के बाद बच्ची हुई रासी की दस परशन रासी को योग रासी जाने की क्वारिफाइंग आमाउंट कहते हैं समझ गया होंगे आप लोग अब दोस्ति तो मतलब कह रहा है कि जो सकल को लाए हो जो दस परशन रासी होगी उसको जोग रासी कहें यानिकी सी को तस परशन की दस परशन तीगे चलिए आगे पढ़ लेते हैं तो पहला है सकल कुलाय में सामिल करमुकताय दूसरा दीरिकालीन पूंजी लाब एवं धारा एक सुग्यारा एमें वनलेत अल्पे कालीन कुछोड़ करके कटवतियानी की असी सी से लेकर एक यू तक दोस्तों आप लोग समझ रहा हूंगे यानि कि असी झी डी असी एक असी एप और चो चोड़ नहीं है यानिकर जी तक वाफ लोग समझ गहाऊंगे यह क्या बोल रहा है तो चलिए और आगे आप पढ़ लेते ह हो गाया बिन सीमा वाले दान जिसके संबंद में 100% कटवती स्विक्रत हैं बिन सीमा वाले दान जिसमें कि कोई सीमा नहीं है अब पूरी तरह उपर कोगी आपने चैनिंग पड़ी ती कोई कटावती नहीं है है स्वीक्रत कटाथी सफ़ाद कटावती सुप्रत है यानि पूरा-पूरा पूरा हँंडेड़ प्रसंट चलिए पहला नुम्म्मर लेते हैं राष्ट्री सुरच्छा को त्राष्ट्री बाल को सब तूसरा नम्मर प्रदान-मंत चौथा नंबर अफ्रीका फंड साफजनिक अंसिदान भारत के अंदर और चौथ पांचवा राश्ट्री सामप्रदाइग सदभाव फाउंडेशन और सहार्द के लिए और छटवा दिया हुआ अनुमोदित विश्व विद्यालाय राश्ट्री महत्यों का सैंच्छडिक संस आठवा नंबर तीज जिला साथाचा समीति और राश्ट्री रख्त टांस्फ्यूजन कांस्लिंग राज्ज रख्त टांस्फ्यूजन कांस्लिंग और आपको ड्हें दर्श्वा नंबर राज सरकार द्वारा गरीबों को चिकिस्स सहायथा पreugate leave के लिए इस्थापित कोस और ग्यारवा नमबर सेना अथ्वा हवाई सेना का किंद्री रहत कोस तथा भारती समुद्री जहाज है कि उसको थोड़ा समय जूम कर लेता हूं जहाज के बेड़े का परोब कारी कोस और भारा नमबर आंद्र पेदेश मुख्मंत्री तूफान पीडित साहता कोस और तेरे नमबर बीमारियों का राष्टरी साहता कोस और चौदा मुख्मंत्री अथ्वा लेटिनेंट गवरनर का राहत कोस और सूला पंद्रा पंद्रा नमबर राष्टरी खेल कूत कोस तो यह आप लोग पंद्रा यहां पर पॉइंट दिये हुए थे इसके बाद हम लोग और आगे चलते हैं कि फटा फट से इनको भी पढ़ लेती हैं दोस्तों क्योंकि मुझे डिफाइंड करूंगा अगर मैं तो आप वीडियो मेरी बहुत लंबी हो जाएगी और आप काफी बढ़ जाएगी तो मैं इसको डिफाइंड करने वजा पढ़ता हूं सीधे आप लोग इसको पॉस करके या रिवर्स करके दो तीन बार सुनिए अच्छानी समझिए और स्वायम से समझ नहीं कुछिस कीजिए तो चलिए आगे मैं पढ़ लेता हूं सोला नंबर राष्टरी सांस्क्रितिक कोस्त और उसके बाद नेस्ट पॉइंट है केंडरी सरकार द्वारा राष्टरी लिच्ण बाध भूकम से हता हत व्यक्तियों को राहत पहुंचाने है एक त्थापित कोस्त और उसके आगे है मस्तिस चकर तथा मानसिक विलंबन आदी बिमारियों से गिरसित व्यक्ति के कल्यान थे राष्टरी ट्रस्टर और उसके बाद नेस्ट पॉइंट है सच्छ भा आप पहुंच चलते हैं हम लोग यह एडिंग दीजिए जो पहले हम लोग ने पढ़ा हुआ था कि एक पहले पढ़ा हुआ था कि अब भीना सर्त वाला उसमें 100% छूट थी इसका तब फिटी परसंट दी चूट वाला पॉइंट आ चुका है बिना सीमा वाले दान जिनके परिवार नियोजन को प्रोसाहन देने के लिए परिवार नियोजन को प्रोसाहन देने के लिए संसाे दिए गए दान जो सरकार अथवा इस्थानी सत्ता अथवा आईसे संग अथवा संसा को दिए गए हो जो केंदरी सरकार द्वारा अनवोदत हैं अथ्वा एक कमपणी द्वारा भारती ओलम्पिक एसोसियेशन अथ्वा भारत में स्थापित प्रेंद्री सरकार द्वारा अधिसूचित खेल कूद के संग अथ्वा संस्था को नियम्न कारण के लिए के दान निमने कार रिक के लिए दान सौरी दोस्तों कि में थोड़ा सब पढ़ने में यह साइड में थोड़ा है समझ में आने वज़े से कि सब्सक्राइब दूसरा यह पॉइंट पढ़ लेते हैं आगे भारत में कृड़ा और खेल कूद के संबन्द में कि अब सम्राचना के विकास के लिए या दूसरा भारत में कृड़ा या खेल कूद के प्रायोजन के लिए और बी पॉइंट यह लिखा हुआ है जो दूसरा है सीमा वालों के अंदर हरा सीमा वाले दान जिनके संबंद में योग गरासी 50% कटाउती मिलती है इसमें तो चलिए इसमें भी देख लेते हैं वह बिना सीमा वाले इसमें की सव पर्षंट की कटाउती वाला हम पढ़ चुके हैं 50% कटाउती वाला अब पढ़ने जा रहा है तो पहला पॉइंट इसका पढ़ लेते हैं सरकार अथवा किसी इस्थानी सत्ता को किसी पुन्यार्त कारे के लिए किये गैदान परिवार योजन के उद्देश से को छोड़ कर अथवा दूसरा पॉइंट पढ़ लेते हैं भारत में इस्थापित किसी ऐसे संस्था अथवा कोस में दिये गैदान जो पुन्यार्त उद्देश से के लिए इस्थापित किया गया हो और तीसरा नमबर किसी ऐ ऐसी सत्ता को दिये गए दान जो मकान बनाने अथ्वा सहरो वा गाओं का योजना बद्ध विकास तथा सुधार करने के उदेश से किसी कानून के अंतरगत भारत में संगठित हुई हो अब आगे पढ़ लेते हैं दोस्तों अथ्वा में लास्ट है गए थोड़ा से बचा हु पॉइंट है केंद्री अथ्वा राज्य सरकार द्वारा इस्थापित ऐसा निगम जो अल्प संख्यक लोगों के हितों को उन्नत अथ्वा उत्थान करने के लिए हो पांचवा पॉइंट किसी मंदिर मस्जित गुरुद्वारा गिर्जागर अथ्वा अन ऐसे सस्थान की म मरमत अथुबड़ा नमीनी करण लिए दियू गया दान कर से मुख्श हैं तधा जो चैन्दरी कि केंद्री सरकार द्वारा राज्य की पत्र में अतिहासिक अथ्वा कलात्मत ऑफ़किके अथ्वा किसी कि अधवा किसी इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं अधवा किसी राज भर में महत्य पूर्ण सार्वजनिक पूजा के इस्थान घोसित कर दिये गए तो दोस्तों अब एक लास्ट कटाउती की धारा बची हुई है जिसको हम पढ़ लेते हैं जो है की धारा एटी यू यानि क सभ्यक्ति उसारी इस्थाइड हो से सारीरिक असमर्थ नहीं करसकता है, तो यह इससे संबंदित है पीडित व्यक्ति जो अंधा हो या मतलब इस्थाई रूप से सारी रिक रूप से असमर्थ हो कुछ नहीं कर सकता हो हाथ पाउं खराब हो गया हो इस तरीका ऐसा व्यक्ति वह किसके अंतरगत आता है धारा असी यू के अंतरगत तो चलिए भारत मे निवासी व्यक्ति जो सारी रिक असमर्थता से पीडित है अपनी कर योग आए की गर्णा करने में धारा असी यू के अंतरगत पचास जार रूपए की कटावती पाने का अधिकारी है यदि वह व्यक्ति गंभी सारी असमर्थता अर्थाथ 80% से अधिक असमर्थता से आए की विवरणी के साथ प्रस्तुत करना होगा यह प्रमार्पत्र चिकस्ता द्वारा बताई गई अवधी तक वैद माना जाता है तो दोस्तों आप लोग उने इसको पढ़ा होगा यह पूरा केवल एक कोस्टन है दीर की कोस्टन इसको कि हम लोग लॉग कोस्टन बोलते हैं आहे-जूसर ऺचल सकते हैं तो दोस्तों यह पूरा एक को अच्छी में लूग कोस्टन त्यार हुआ यह आपको सोट में हम सब्सक्राइब बत्रा है को सुछाइम healthy पूछ है और अपने दोस्तों साथ सेयर कीजिए हो सकता है कि कोई व्यक्ति जो किताब द्वारा नहीं पढ़ना चाहता है सिर्फ widis के द्वारा सुनना चाहता है हो सकता है उसके लिए कि यह मेरी विडियो मददगार सावित हो जाए तो दोस्तो कोशिस केजिएगा अगर आप लोग stopping अप içग और सबसे पैले मिल सकें और आप नए एस तरह की वीडियो शबसे पहले देख सकें तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी वीडियोग पसंद लाइक कीजिए अगर नहीं पसंद आई तो इसको डिसलाइक कीजिए थैंक्यों दोस्तों आपका दिन सुहूँ